देखिए, गेंदे की व्यावसायिक खेती के बारे में बात करते हैं तो गेंदा एक हमारा एक लूज फ्लावर में आता है, जो कि हमारे प्राचीन काल से गेंदे की खेती होती आ रही है। देखिए, मिट्टी और जलवायु की बात करते हैं तो हमारा झारखंड ऐसा राज्य है, यहाँ की जलवायु इतनी उत्तम है गेंदे की खेती के लिए। गेंदा के लिए ऐसी जलवायु चाहिए जो मध्यम जलवायु होनी चाहिए। अधिक गर्मी, अधिक जाड़ा इसके लिए नुकसानदायक होता है। अधिक गर्मी, अधिक जाड़े में क्या होता है, इसके फूल ड्रॉप हो जाते हैं, फूल गिर जाते हैं। <clears throat> तो इसके लिए पंद्रह से लेकर के पच्चीस डिग्री सेल्सियस तापक्रम अच्छा रहता है। बात मिट्टी की करते हैं तो मिट्टी के लिए भी ऐसी मिट्टी चाहिए इसके लिए जो कि कार्बनिक युक्त हो, जो कि पोरस हो, जिसमें कार्बनिक मात्रा ज़्यादा हो। और आपकी अगर कार्बनिक मात्रा ज़्यादा नहीं है, मिट्टी चिकनी है आपकी, तो क्या करेंगे आप, उसमें गोबर की खाद डाल के, बालू डाल के उसको ऐसा बना लेंगे जो कि ज़्यादा लाभदायक हो जाएगी, उसमें पानी की सोखने की क्षमता बढ़ जाएगी। और पानी की सोखने की क्षमता बढ़ेगी तो उसकी जड़ों का विकास अधिक होगा और उसका पौधे का वृद्धि विकास अधिक होगा, फूलों का उत्पादन अधिक होगा। <clears throat> इसीलिए मेरा किसान भाइयों से यही अनुरोध है कि यहाँ की मिट्टी और जलवायु अति उत्तम है और किसान भाई यहाँ की मिट्टी में गेंदे की खेती व्यवसायिक रूप से कर सकते हैं। तो मेरा कहना है कि नर्सरी कैसे तैयार, नर्सरी के लिए सबसे पहले हमें नर्सरी स्थान का चयन करना होगा। स्थान का चयन करने के लिए ऐसी ज़मीन का चयन करते हैं खेत में जो उपजाऊ हो, और वहाँ पर क्या होगा कि आपकी छाया नहीं आती हो, धूप आती हो, कोई बड़ी बिल्डिंग नहीं हो, छायादार पौधा नहीं हो। ऐसा स्थान का चयन करने के बाद आप एक बेड बना लेंगे जो कि 10 सेंटीमीटर ऊंची हो और 1 मीटर चौड़ी हो। और बेड बनाने के बाद उसको तैयार कर लेंगे, उसमें गोबर की खाद डाल के एक समतल कर लेंगे। समतल करने के बाद जो आपके पास बीज गेंदा का आपके पास उपलब्ध है, दो साल से पुराना नहीं होना चाहिए। अगर घर का बीज रखा हुआ है तो दो साल से पुराना होगा तो उसके अंकुरण करने की क्षमता जो घट जाती है। फिर क्या करेंगे, हम बीज का शोधन करते हैं। बीज का शोधन कैसे करेंगे, एक बॉबिस्टीन, थीरम, ट्राइकोडर्मा, बहुत सारी मार्केट में दवाएं भी आती हैं जिसकी दो ग्राम मात्रा एक किलो बीज के लिए पर्याप्त रहती है। एक किसी बर्तन में या किसी पॉलीथीन में बिछा लेते हैं। बिछाने के बाद उसको बीज को और उसके ऊपर दवा जो है भुरक देते हैं, जो पाउडर के रूप में होती है, हल्का सा पानी छींट लेते हैं और मिला लेते हैं। मिलाने के बाद छाया में सुखा लेते हैं। जब जब आपका बीज सूख जाता है तो बोने के लिए तैयार हो जाता है। आपका नर्सरी तैयार हो गया। नर्सरी में बीज डालने के लिए क्या करते हैं, लाइन से खींच लेते हैं और लाइन से लाइन की दूरी जो हम तीन से पाँच सेंटीमीटर रखते हैं और बीज से बीज की दूरी दो सेंटीमीटर रखते हैं और बीज की गहराई तीन सेंटीमीटर रखते हैं। ये सारी क्रियाओं का हम विशेष ध्यान रखेंगे। अगर किसान भाई इस तरह से नर्सरी तैयार करते हैं तो हमारा बीज जो है अच्छा जमेगा, उसकी अंकुरण क्षमता ज़्यादा होगी, क्योंकि उसको बराबर मात्रा में खाद पानी, बराबर मात्रा में पोषक तत्व मिल रहे हैं और आगे चल के उसका वृद्धि विकास भी अच्छा होगा। इसलिए किसान भाई इसी तरह नर्सरी तैयार करें जिससे उनको अधिक लाभ हो। देखिए, किसानों के लिए सबसे महत्वपूर्ण है किस्मों का चुनाव करना। अगर किसान भाई अच्छी किस्म का चुनाव नहीं करते हैं तो उनको पूरा जितना भी खेती कर रहे हैं उसमें लाभ नहीं मिल पाता है। तो ऐसी किस्मों का चुनाव करें जो यहाँ की आबो हवा में ज़्यादा उत्पादन दें। जैसे पूसा नारंगी है, पूसा बसंती है, ये दोनों प्रजातियाँ भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली के द्वारा निकाली गई हैं और झारखंड के लिए विशेष रूप से अच्छा उत्पादन देती हैं। होने को तो क्लाई, क्लाइमैक्स है, अपोलो है, जायंट है, बहुत सारी प्रजातियां मार्केट में आज की डेट में मिलता है, लेकिन पूसा बसंती, पूसा नारंगी यहाँ के लिए सर्वोत्तम वैरायटियाँ हैं। इसमें खेती करने से किसानों को अधिक मुनाफा मिल सकता है। तो किसान भाई पूसा नारंगी और पूसा बसंती का ही ज़्यादातर प्रयोग करें।
झारखंड की जलवायु ऐसी उत्तम जलवायु है गेंदे के लिए कि एक साल में तीन बार हम गेंदे की खेती लगातार ले सकते हैं और किसान भाई लगातार तीन बार खेती लेते हैं तो बड़ा लाभ होगा उनको। जैसे गर्मी में फूल उत्पादन करना, जाड़ों में फूल उत्पादन करना, बरसात में फूल उत्पादन करना, तीन लेते हैं। तो गर्मी बात करते हैं शुरुआत गर्मी से, क्योंकि आने वाला समय हमारा गर्मी आने वाला है। तो गर्मी के लिए हम नर्सरी तैयार करेंगे जनवरी में, यानी नर्सरी में बीज जनवरी में डालेंगे, फरवरी में उसकी रोपाई कर देंगे, तो मार्च से लेके अप्रैल मई जून तक आपको फूलों का उत्पादन मिलता रहेगा। और बात अगर आपको जाड़ों की फसल लेना है तो आप सितंबर में नर्सरी डालेंगे, अक्टूबर में रोपाई करेंगे, तो उसका फसल आपको पूरे जाड़ों भर जनवरी तक मिलता रहेगा। जब बरसात में फूल लेना है आपको तो बरसात के लिए क्या करेंगे, जून के महीने में नर्सरी डालेंगे और जुलाई के फर्स्ट वीक में रोपाई कर देंगे, आपको जुलाई का सितंबर अक्टूबर तक आपको फूलों का उत्पादन मिलता रहेगा। बात आती है रोपाई की। रोपाई आपका जब नर्सरी में 25 से 30 दिन का पौधा हो जाता है, जिसकी ऊंचाई 10 सेंटीमीटर हो जाती है और चार उस पर पत्तियां आ जाती हैं, तब उसकी हम रोपाई कर देते हैं। खाद उर्वरक की बात करें तो झारखंड में ये विशेष रूप से ज़्यादा लागू होती है खाद उर्वरक, क्योंकि यहाँ की मिट्टी ग्रेवल है, कंकरीली है, पथरीली है, कार्बनिक मात्रा बहुत कम है इस मिट्टी में। तो किसान भाई को क्या करना होगा, मिट्टी को भुरभुरा कार्बनिक बनाने के लिए गोबर की खाद की मात्रा का ज़्यादा प्रयोग करना होगा। तो ऐसा करने के लिए वो 300 कुंटल गोबर की खाद, 120 केजी नाइट्रोजन, 60 केजी फास्फोरस, 60 केजी पोटास, तीनों को प्रति हेक्टेयर की दर से आप अप्लाई करेंगे उसमें। तो अप्लाई कैसे करेंगे, तरीका क्या रहेगा उसका, गोबर की खाद की पूरी मात्रा, नाइट्रोजन की एक तिहाई मात्रा, फास्फोरस की पूरी मात्रा, पोटास की पूरी मात्रा आपकी बुवाई से पहले, यानी आपको पौधे के रोपण से पहले पूरी मात्रा दे देनी होगी जब आपकी ज़मीन की तैयारी करते हैं। अब बात आती है जो नाइट्रोजन की हमें एक तिहाई मात्रा दी और दो तिहाई मात्रा बचा ली है, तो उनको क्या करेंगे, दो भागों में बांट लेते हैं। जैसे आपका 30 किलो नाइट्रोजन बचता है, उसमें से 15 किलो नाइट्रोजन कब देंगे, जब पौधे में पहली कली निकलेगी, यानी 40 दिन के बाद, जब उसमें एक क्रिया होती है पिंचिंग करते हैं तब दिया जाता है। उसके करने के बाद आप उसमें बची हुई नाइट्रोजन की मात्रा दे देंगे, जिससे उसका वृद्धि और विकास ज़्यादा होगा। और बची हुई जो मात्रा है हमारा, फिर उसको अगले चालीस दिन बाद दे देंगे, जिसमें दोबारा पिंचिंग की क्रिया की जाती है। और किसान भाई इस तरह से नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और आप गोबर की खाद देते हैं तो उनकी वृद्धि और विकास पौधों का अधिक होगा।